यूक्रेन और रूस के बीच जंग के हालातों ने दुनिया भर में तहलका मचा दिया है. इस वक्त ये मामला सबसे ज्यादा चर्चा में है. हर जगह बस यूक्रेन और रूस पर सबकी नजरें टिकी हुई हैं और ऐसे में हम आपके लिए यूक्रेन के बारे में कुछ नया ना लाए भला ये कैसे हो सकता है.....तो ऐसे में आज हम बॉलीवुड में यूक्रेनियन एक्ट्रेस पर बात कर रहे हैं. ये यूक्रेनियन एक्ट्रेस और कोई नहीं बल्कि गंदी बात फेम एक्ट्रेस नतालिया है. आगे का वीडियो देखने से पहले हमारा चैनल NN Bollywood अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी ही कर लें. इसके साथ ही आपको यहाँ दिख रही घंटी भी बजानी है ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिलती जाए. तो आइए नतालिया के बारे में विस्तार से जानते हैं. नतालिया बॉलीवुड में नई नहीं है. उन्होंने भले ही सपोर्टिंग और गेस्ट रोल्स किए हैं, पर उनकी ग्लैमरस इमेज ने उन्हें दर्शकों के बीच फेमस किया है. उनकी सबसे पहली हिंदी फिल्म थी अतिथि तुम कब जाओगे. अजय देवगन, कोंकणा सेन और परेश रावल स्टारर इस कॉमेडी फिल्म में नतालिया ने गेस्ट रोल निभाया था. इसके बाद दो हज़ार बारह में वो अंजुना बीच फिल्म में नजर आई. अंजुना बीच मूवी नतालिया की सबसे पॉपुलर मूवी है. वो इस फिल्म की लीड एक्ट्रेस थी और ये फिल्म सच्ची घटना पर आधारित है, जिसमें गोवा के बीच किनारे विदेशी महिला की मौत ने देश में सनसनी फैला दी थी. नतालिया को इस फिल्म के लिए सबसे ज्यादा जाना जाता है. वह इसके बाद वो सुपर मॉडल, तेरे जिस्म से जान तक, बोले इंडिया जय भीम, लव वर्सेस गैंगस्टर में नजर आई. हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में नतालिया का सफर यही खत्म नहीं होता. अपनी ग्लैमरस अदाओं और बोल्ड सीन्स के कारण चर्चा में रहने वाली नतालिया बॉलीवुड एक्टर अर्जुन रामपाल के साथ upcoming film the battle of Bhima Koregaon में नजर आएंगी. इस फिल्म के शूटिंग सेट से नतालिया ने कुछ फोटोज शेयर भी की थी. उन्होंने एक दफा कहा था कि अर्जुन रामपाल दूसरे बॉलीवुड हीरोज से अलग हैं. इसके साथ ही उन्होंने आगे कहा था कि उनमें लुक्स और स्टाइल है, वो बेस्ट एक्टर हीरो हैं. मैं उनकी तरफ काफी आकर्षित रहती हूँ. मेरे लिए वो अल्टीमेट सुपरस्टार हैं. मैं उन्हें घंटों तक निहार सकती हूँ. उनके साथ मुलाकात का मौका मिलने से मैं बहुत खुश हूँ. मैं कह सकती हूँ कि वो एक भले इंसान हैं. इस फिल्म के अलावा नतालिया एक दूसरी film Evil Dead is Back में मोनिका का रोल निभाते दिखाई देगी. उन्होंने म्यूजिक वीडियोस में भी काम किया हुआ है. नतालिया को गंदी बात सीरीज के लिए भी जाना जाता है. उन्होंने ऑल्ट बालाजी के पॉपुलर सीरीज गंदी बात के सीजन फोर में एक एपिसोड किया था. इसमें वो क्रिस्टी का रोल प्ले कर रही थी. नतालिया के इन प्रोजेक्ट से साफ है कि यूक्रेन के कलाकारों के लिए या यूक्रेन के जो एक्टर्स हैं, एक्ट्रेस हैं, उनके लिए बॉलीवुड में कोई पाबंदी नहीं है. जिस तरह यूक्रेन में इंडियन सिनेमा को प्यार मिलता है, ठीक वैसे ही भारत में भी यूक्रेनियन एक्ट्रेस को सराहा जाता है और उनकी फिल्मों को काफी पसंद किया जाता है.
फिलहाल इस वीडियो में मेरे साथ इतना ही और अगली बार फिर हाजिर होंगे बॉलीवुड की ऐसी रोचक खबरों के साथ। तब तक के लिए अगर आपने हमारा वीडियो शेयर और लाइक नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।